Turkey के दक्षिण पूर्वी हिस्से और सीरिया के उत्तरी और पश्चिमी हिस्से में 6 फरवरी के दिन एक बहुत बड़ा भूकंप आया, जिसने इन क्षेत्रों में बहुत बड़े स्तर पर तबाही का मंजर खड़ा कर दिया। अब तक की लेटेस्ट रिपोर्ट के अनुसार इस क्षेत्र में भूकंप से पैंतीस हजार से ज्यादा लोगों की जानें जा चुकी हैं और लगभग साढ़े छह हजार बिल्डिंग बिल्कुल तहस-नहस हो गई हैं। इस भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पैमाने पर सात दशमलव आठ थी। पहला भूकंप आने के बाद सैकड़ों की संख्या में आफ्टर शॉक्स आए हैं, जिनमें से एक आफ्टर शॉक जो नौ घंटे बाद आया पहले भूकंप के, उसकी तीव्रता रिक्टर स्केल पैमाने पर सेवन पॉइंट फाइव थी। लेकिन इसके बावजूद भी Turkey और सीरिया में इतने बड़े स्तर पर तबाही का क्या कारण है? अगर हम इसकी तुलना वर्ष दो हज़ार ग्यारह में Japan के फुकुशिमा में आए भूकंप से करें या वर्ष दो हज़ार पंद्रह में Chile में आए भूकंप से करें, तो Turkey में डिवास्टेशन का स्तर अलग ही है। वर्ष दो हज़ार ग्यारह में फुकुशिमा में जो भूकंप आया था, उसमें टोटल कैजुअलिटीज लगभग उन्नीस हज़ार सात सौ थी, जबकि उसमें अधिकांश मौतें भूकंप के बाद आने वाली सुनामी के कारण भी हुई थी। रिक्टर स्केल पैमाने पर उस भूकंप की तीव्रता नाइन पॉइंट वन थी और Turkey में आने वाले भूकंप की तीव्रता कितनी है? सेवन पॉइंट एट। इसी प्रकार से दो हज़ार पंद्रह में जो Chile में भूकंप आया था, उसकी तीव्रता रिक्टर स्केल पैमाने पर एट पॉइंट थ्री से एट पॉइंट फोर नापी गई थी और वहां पर होने वाली टोटल कैजुअलिटीज कितनी थी? पंद्रह। तो क्या कारण है कि Turkey में इतने बड़े स्तर पर लोगों की जानें गई हैं, इतने बड़े स्तर पर बिल्डिंगें तहस-नहस हुई हैं? इसकी दो बड़ी वजह हैं। पहली वजह है भूकंप की टाइमिंग और दूसरा है कंस्ट्रक्शन नियमों का पालन न होना, non enforcement of building codes. Turkey में जो भूकंप आया है वो सुबह लगभग सवा चार बजे आया है। उस समय अधिकांश लोग अपने घरों में सो रहे थे। अगर यही भूकंप दिन के किसी समय आया होता, जब अधिकांश लोग काम के लिए बाहर होते घरों से, तो संभव था इतने बड़े स्तर पर कैजुअलिटीज ना होती। और दूसरा कारण है कंस्ट्रक्शन नियमों का पालन न होना। जहां Japan और Chile में बहुत ही strict anti seismic construction code लागू हैं, वहीं Turkey में इन नियमों में बहुत ज्यादा ढील है। और यही कारण है कि भूकंप आने के बाद अब तक Turkey एक सौ चौंतीस लोगों के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन की शुरुआत कर चुका है। ये वो लोग हैं जिन पर इन बिल्डिंग्स को, जो बिल्डिंग तहस-नहस हुई है भूकंप में, इनका कॉन्ट्रैक्ट इनके पास था। एक सौ चौंतीस लोगों के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन की शुरुआत हो गई है जो इन बिल्डिंगों के कॉन्ट्रैक्ट से जुड़े हुए हैं। भूकंप रोधी निर्माण कोड्स का पालन न होना एक बहुत बड़ा कारण है कि Turkey में लगभग साढ़े छह हजार बिल्डिंग सेवन पॉइंट एट रिक्टर स्केल पैमाने के भूकंप पर बिल्कुल तहस-नहस हो गई हैं, जबकि इससे ज्यादा रिक्टर स्केल पैमाने के भूकंप, जैसे Chile में एट पॉइंट फोर रिक्टर स्केल पैमाने के भूकंप और Japan में नाइन पॉइंट वन मैग्नीट्यूड के भूकंप में भी इतनी कैजुअलिटीज नहीं हुई और बिल्डिंगों का तहस-नहस होना तो बहुत सीमित है, क्योंकि लंबे समय से दोनों देशों में, चाहे Chile हो चाहे Japan हो, बहुत ही कठोर बिल्डिंग कोड्स हैं और उनका क्रियान्वयन भी बहुत कठोर है, उनका एनफोर्समेंट बहुत कठोर है। ये एक बहुत बड़ी वजह है कि Turkey में इतनी ज़्यादा कैजुअलिटीज हुई हैं।
इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।